हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम सुनने वाले हैं एक और कहानी और हमारी कहानी का शीर्षक है kitni zameen. ये कहानी है एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जो ज़मीन खरीदने के लिए बहुत मेहनत करता है, लेकिन अंत में उसे ज़मीन फिर भी नहीं मिल पाती। ऐसा क्यों होता है उसके साथ? चलिए देखते हैं कहानी के माध्यम से। एक आदमी के घर किसी दिन एक मुसाफिर मेहमान आया। रात के समय बातों ही बातों में मुसाफिर ने कहा, यहाँ से कुछ दूर एक गांव है जहाँ पर ज़मीन इतनी सस्ती है कि मानो मुफ्त ही मिलती हो। वहाँ हजारों एकड़ ज़मीन मिल सकती है, वह भी करीब मुफ्त मुफ्त में। उस आदमी का लोभ जग गया। उसने दूसरे दिन ही उस गांव की राह पकड़ी और जब पहुंचा तो उसने कहा कि मैं ज़मीन खरीदना चाहता हूँ। गांव वालों ने कहा कि तुम जितना पैसा लाए हो रख दो। ज़मीन खरीदने का तरीका यह है कि कल सुबह सूरज उगने से पहले तुम निकल पड़ना और शाम के सूरज के अस्त होने तक जितनी ज़मीन तुम घेर सको वह तुम्हारी होगी। यानी ज़मीन खरीदने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं थी, धन की कोई ज़रूरत नहीं थी। ज़मीन खरीदने का तरीका क्या था कि सूरज उगते ही हमें चलना है और सूरज के अस्त होने से पहले जितनी ज़मीन हम चलकर घेर लेंगे उतनी ज़मीन हमारी हो जाएगी। तो ये तो ज़मीन खरीदने का तरीका था। अब यह सुनकर क्या हुआ, वह आदमी रात भर सो ना सका, योजनाएं बनाता रहा कि कितनी ज़मीन घेर लूं। सुबह होते ही वह दौड़ पड़ा। उसने साथ अपनी रोटी और पानी का भी इंतजाम कर लिया था, यह सोचकर कि यदि रास्ते में भूख प्यास लगे तो दौड़ते दौड़ते ही खा पी लूंगा। उसने सोचा था कि ठीक बारह बजे लौट आऊंगा ताकि सूरज डूबते डूबते वापस पहुंच जाऊं। उसने दोपहर तक मीलों का सफर पूरा कर लिया। उसके मन में विचार आया कि दोपहर हो गई और मुझे लौटना चाहिए, लेकिन सामने और उपजाऊ जमीन दिखाई दी और यह ख्याल आया कि थोड़ी सी और जमीन घेर लेता हूँ, जरा तेजी से दौड़ना पड़ेगा लौटते समय। उसने खाना भी नहीं खाया, पानी भी नहीं पिया, क्योंकि रुकना पड़ेगा। उस रास्ते में उसने खाना भी फेंक दिया और पानी भी फेंक दिया, क्योंकि उनका वजन भी ढोना पड़ रहा था। उसने कोट भी उतार दिया, टोपी भी उतार दी, जितना हल्का हो सकता था हो गया। अब जब वो लौटने लगा तो उसे लगा कि अरे सामने तो और उपजाऊ ज़मीन है, चलो थोड़ा सा और चल लेता हूँ, ये भी घेर लेता हूँ, लौटते समय थोड़ा तेजी से दौड़कर लौट लूँगा। उसने खाना भी नहीं खाया इस चक्कर में, पानी भी नहीं पिया, वेट ज़्यादा हो रहा था तो कपड़े और कोट वगैरह सब उतार दिए।
दोपहर बीत गई पर लौटने का मन नहीं हुआ। अब उसका लोभ बढ़ता जा रहा था, लालच बढ़ता जा रहा था, वो और ज़मीन घेरना चाहता था। दोपहर भी बीत गई और उसका लौटने का मन नहीं हुआ। तीसरा पहर हो गया, लौटना शुरू किया, परंतु अब उसके मन में घबराहट थी क्योंकि देर हो रही थी। सारी ताकत लगाई, लेकिन अब वह थक चुका था। अब सूरज डूबने लगा था। वह गांव के करीब पहुंचने लगा था और उसे लोग दिखाई पड़ने लगे। गांव के लोग खड़े थे और आवाज दे रहे थे कि आ जाओ, आ जाओ। उसने दौड़ने में आखिरी दम लगा दिया। सूरज डूबने लगा। इधर सूरज डूब रहा था, उधर वह गांव की तरफ भाग रहा था। सूरज डूबते डूबते वह आदमी गिर पड़ा। अभी सूरज की आखिरी कोर क्षितिज पर रह गई थी। वह किसी तरह अपने आप को गांव की ओर घसीट कर ले जाने का प्रयास कर रहा था, परंतु सूरज डूब गया और वह थक कर बेहोश हो गया। वहां मौजूद लोग हंसे और आपस में बातें करने लगे कि अब तक ऐसा एक भी आदमी नहीं आया जो यहाँ ज़मीन का मालिक बन पाया हो। तो लोगों को तो पता था कि हर व्यक्ति यहाँ आता है और ज़मीन घेरने के चक्कर में लौटना भूल जाता है कि उसे समय से लौटना भी है, और वो ज़मीन को घेरने के लिए बस चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। इसलिए आज तक कोई भी व्यक्ति यहाँ पर ज़मीन का मालिक नहीं बन पाया। तो बच्चों, आज की कहानी में हमने क्या देखा कि हमारी आवश्यकताएं जो हैं, जो ज़रूरत हैं, वो सीमित होती हैं, लेकिन हमारे मन की लालसा जो है और, और इकट्ठा करने की जो हमारी होड़ है, वो हमें मुसीबतों में डाल देती है। लोग अपनी आवश्यकताओं को ठीक से पूरा तो कर लेते हैं, लेकिन वही और पाना है, और चाहिए, और चाहिए, उस चक्कर में ना अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हैं, ना ही अपने संबंधों का, कि हम उस चक्कर में अपने सगे संबंधी जो है, हमारे साथी हैं, उनके साथ भी समय नहीं बिता पाते। तो हमें क्या करना है, हमें अपनी आवश्यकताओं का सही से मूल्यांकन करना है, सोचना है कि हमें कितनी आवश्यकता है, उसके लिए हमें कितने प्रयास करने हैं, और उसके साथ-साथ हमें हमारे जो भावनात्मक हमारे संबंध हैं उनके साथ सामंजस्य कैसे बिठाना है। तो ये थी हमारी आज की कहानी। अब समय है कहानी से संबंधित कुछ प्रश्नों पर विचार करने का। तो आज के हमारे प्रश्न हैं, प्रश्न एक, क्या अपनी आवश्यकता से ज़्यादा पाने की लालसा की वजह से आपको भी कभी कोई नुकसान हुआ है? कैसे? प्रश्न दो, कौन-कौन सी चीज़ें लोग अपनी आवश्यकता से अधिक इकट्ठा करते हैं? सूची बनाइए कि ज़रूरत कम है लेकिन फिर भी हम उसे इकट्ठा करते रहते हैं, सिर्फ हम ही नहीं बाकी लोग भी।
प्रश्न तीन, आप भी कौन कौन सी चीज़ें अपनी आवश्यकता से अधिक एकत्रित करते हैं? कक्षा में साझा करें कि आप एज ए स्टूडेंट आपकी आवश्यकता कम है लेकिन फिर भी आपको लगता है हमें और चाहिए, हमें और चाहिए, ये चीज़ आपको बतानी है। तो इन तीनों प्रश्नों पर आपको विचार करना है कि आपके हिसाब से इनके क्या उत्तर हो सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की कहानी। मिलते हैं एक और प्रेरणादायक कहानी के साथ एक और वीडियो में। तब तक खुश रहो और खुशियाँ बांटते रहो।